हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE. MadhyaPradeshGK और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो से रिलेटेड ये 30 क्वेश्चन हम आप तक लेकर आए हैं। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये ओल्ड पेपर से रिलेटेड क्वेश्चन भी है। इन क्वेश्चंस को हम बहुत ही ज़्यादा फैक्ट के साथ पढ़ेंगे, तो आपको ये वीडियो बहुत गौर से देखना है। दोस्तों हमारी एक और सीरीज जो मध्यप्रदेश जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड होती है वो हम पर डे लेकर आते हैं। दोस्तों इन क्वेश्चंस को हम हफ्ते में एक बार लेकर आते हैं और मध्यप्रदेश जीके और जीएस से रिलेटेड और करंट अफेयर से रिलेटेड हमारी एक सीरीज पर डे आती है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, देश का पहला जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रबंध केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रबंध केंद्र स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। झीलों का शहर भारत भवन 1982 में भोपाल में स्थापित किया गया था। एमपी का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है वह भोपाल में ही बनाई गई है। वन विहार नेशनल पार्क भोपाल में ही बनाया गया। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही स्थित है और प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया। दोस्तों इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, किस राज्य में पहली बार ईवीएम मशीन पर प्रत्याशी की फोटो लगाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है एमपी। एमपी में पहली बार ईवीएम मशीन पर प्रत्याशी की फोटो लगाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जिसे आईएसओ प्रमाण पत्र अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है Van Vihar national park. Van Vihar national park को आईएसओ प्रमाण पत्र का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की पहली हाईटेक लैब कहाँ स्थापित की गई? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में देश की पहली हाईटेक लैब स्थापित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की पहली केंद्रीय पुलिस ट्रेनिंग एकेडमी कहाँ स्थापित की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में देश की पहली केंद्रीय पुलिस ट्रेनिंग एकेडमी स्थापित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला सौर उद्यान कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है राजगढ़। राजगढ़ में देश का पहला सौर उद्यान स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है राजगढ़ की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको राजगढ़ के बारे में बता दें। यह भोपाल संभाग का एक जिला है। मानव विकास सूचकांक प्रस्तुत करने वाला देश का पहला जिला है राजगढ़। दोस्तों ब्यावरा में चतुर्भुज मंदिर है और गिन्नौरगढ़ जिस जो प्रसिद्ध एक किला है जिसमें तोतों की भरमान है वह राजगढ़ में ही स्थित है। दोस्तों पार्वती काली सिंध नदियां क्रमशः पूर्वी और पश्चिमी सीमा निर्मित करती हैं। तो इतना आपको राजगढ़ जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में पहली बार विद्युत मंडल स्थापित करने वाला कौन सा राज्य है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य है जिसमें विद्युत मंडल स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला निजी पावर प्लांट किस जिले में लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है गड़रवारा, जो नरसिंहपुर जिले में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश में देश में पहली बार महिला नीति अपनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा उत्पादन में देश में पहला स्थान किस राज्य का है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश का हीरा उत्पादन में देश में पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का प्रथम आपदा प्रबंध संस्थान कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में देश का पहला आपदा प्रबंध संस्थान स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मंडीदीप। मंडीदीप जो रायसेन में है और यहीं पर प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना स्थापित किया गया है जापान के सहयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। इसमें जिला सरकार स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश देश में पहला जिला सरकार स्थापित करने वाला राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा टाइगर रिजर्व है जहां पर बैगा महिलाएं गाइड का काम करती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है Kanha tiger reserve. Kanha tiger reserve में बैगा महिलाएं गाइड का काम करती हैं। दोस्तों अब बात आई है कान्हा नेशनल पार्क की, तो आपको इसके बारे में बता दें यह मंडला जिले में स्थित है और इसका एरिया है 940 वर्ग किलोमीटर। दोस्तों कान्हा नेशनल पार्क की स्थापना 1 जून 1955 में की गई थी। तो इतना आपको कान्हा नेशनल पार्क के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में देश का पहला विकलांग पुनर्वास केंद्र स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है जबलपुर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में बता दें। त्रिपुरी महाकौशल नाम से प्रसिद्ध है जबलपुर। मध्यप्रदेश का दूसरा सर्वाधिक बड़ा जिला है जबलपुर। भारत का पहला झंडा सत्याग्रह जो 1923 में शुरू हुआ था, यह जबलपुर में ही किया गया था। मदन महल, संग्राम सागर, रानी दुर्गावती समाधि, भेड़ाघाट, रूपनाथ अभिलेख और धुआंधार जलप्रपात यह जबलपुर में ही स्थित है। सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह जबलपुर में ही आयोजित किया जाता है और मध्यप्रदेश टेबल टेनिस एसोसिएशन और मध्यप्रदेश हाईकोर्ट जबलपुर में ही स्थापित किए गए हैं। तो दोस्तों इतना आपको जबलपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला रत्न परिष्कृत केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में देश का पहला रत्न परिष्कृत केंद्र स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला स्कूल जिसे आईएसओ प्रमाण पत्र दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू स्कूल, जो बीएचईएल भेल भोपाल द्वारा संचालित किया जाता है और इसे आईएसओ प्रमाण पत्र दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
बायोमास द्वारा बिजली उत्पन्न करने वाला देश का प्रथम जिला कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है बैतूल। बैतूल में देश में पहली बार बिजली उत्पन्न की गई बायोमास के द्वारा। दोस्तों अब बात आई है बैतूल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बैतूल के बारे में बता दें। यह नर्मदापुरम संभाग का एक जिला है। दोस्तों मुक्तागिरी में प्राचीन जैन तीर्थ स्थल है। दोस्तों मुल्ताई में ताप्ती नदी का उद्गम स्थल है। और आपको बता दें तीन प्रमुख गुफाएं हैं जिन्हें महादेव पर्वत और गोईकोथ के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों इतना आपको बैतूल जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला शिव संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में देश का पहला शिव संग्रहालय स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महत्वाकांक्षी समाधान किस जिले में स्थापित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर। जबलपुर में महत्वाकांक्षा समाधान केंद्र स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का प्रथम राज्य जिसने प्रत्येक जिले में एक उद्योग केंद्र स्थापित किया हो, तो इसका सही ऑप्शन है MadhyapRadesh. MadhyapRadesh में पहली बार देश में प्रथम बार उद्योग केंद्र स्थापित किया गया है हर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन दो धातुओं को छुरी से काटा जा सकता है? तो इसका सही ऑप्शन है सोडियम और पोटेशियम। इन दोनों धातुओं को छुरी से काटा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरपतवार हटाने और मिट्टी को ढीला करने कौन सा यंत्र उपयोग किया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है कुदाल। कुदाल से खरपतवार हटाया जाता है और मिट्टी को ढीला किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी वाहिकाएं सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से हृदय की ओर ले जाती हैं? तो इसका सही ऑप्शन है शिराएं। शिराएं वे वाहिकाएं हैं जो सी ओ टू युक्त रक्त को शरीर के सभी भागों से हृदय की ओर ले जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक माइक्रोमीटर किसके बराबर होता है? तो इसका सही ऑप्शन है one into ten to the power minus six metre के बराबर एक मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बल जो गति का विरोध करता है, तो इसका सही ऑप्शन है घर्षी बल। घर्षी बल गति का विरोध करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गर्मियों में दूध दही से जल्दी परिवर्तित होता है, तो इसका सही ऑप्शन है तापमान के बढ़ने के कारण। तापमान के बढ़ने के कारण दूध दही में जल्दी परिवर्तित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत परिपथ के घटक हैं, तो इसका सही ऑप्शन है चालन तार, स्विच और बैटरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा अम्ल प्रोटीन अणु का निर्माण खंडक है? तो इसका सही ऑप्शन है एमिनो अम्ल। पोलियो के उन्मूलन में भारत सरकार द्वारा की गई पहल का नाम क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है पल्स पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम। यह भारत सरकार द्वारा की गई पहल का नाम है जो पोलियो के उन्मूलन में की गई है।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का मध्यप्रदेश का पहला स्थान भारत में कैसे है ये वीडियो। इसको हम और भी जारी रखते हैं, कुछ और क्वेश्चन बचे हैं जिनके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। दोस्तों आपको बता दें, मध्यप्रदेश जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड हमारा एक वीडियो पर डे आता है, तो उसे भी देखना आप ना भूलें। तो दोस्तों ये था हमारा थर्टी क्वेश्चन वाला वीडियो जिसमें हमने आपको मध्यप्रदेश जीके और केमिस्ट्री बायो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दिए थे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम फिर आपके साथ हाजिर होंगे इसी तरह के कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस को लेकर। तब तक के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर, फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।